कि इस बार आप मतदाताओं के बीच किन मुद्दों को लेकर जाएंगे? मऊगंज जिला बन चुका है, अब अगली क्या मांगे हैं क्षेत्र में? इन दिनों रीवा मिर्जापुर रेल लाइन की भी मांगे जो है उठ रही है लगातार, इस पर क्या कहेंगे आप? इस चुनाव में आप नज़दीकी प्रतिद्वंदी किसे मानते हैं? कांग्रेस प्रत्याशी Sukhendra Singh Banna जी के पास भी गए थे, उन्होंने बताया कि हमने कई जेल भरो आंदोलन किए तब जाकर मऊगंज जिला बना, इस पर क्या कहेंगे आप? मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव 2023 का बिगुल बज चुका है। चुनाव की घोषणा होने के बाद आचार संहिता भी लग गई है, नामांकन दाखिल करने की तिथि भी जा चुकी है। अब प्रत्याशी चुनावी मैदान में लगातार मतदाताओं से संपर्क कर रहे हैं। नमस्कार, मेरा नाम संजय है और आप देख रहे हैं MP 24 news. अभी हम मौजूद हैं mauganj vidhansabha क्षेत्र के गौरी में, जहां हमारे साथ मौजूद है भाजपा प्रत्याशी pradeep patel जी। तो सबसे पहले, पहले मेरा सवाल ये है आपसे कि इस बार आप मतदाताओं के बीच किन मुद्दों को लेकर जाएंगे?
जब पिछली बार गए थे तो भी हमारा एक मुद्दा था विकास, इस बार भी मुद्दा है विकास। पिछली बार हम जब गए थे विकास को लेकर के जितनी घोषणाएं की थी उसको हमने पूरा किया है। जिला बनाने से लेकर, बाणसागर के पानी से लेकर के, उद्योग खुलवाने से लेकर के, शहर के डेवलपमेंट को लेकर, चौराघाट से लेकर के, हनुमना के कॉलेज से लेकर के, हनुमना के रिंग रोड, आईटीआई, जितना भी हमने किया था, जो वादे किए थे उसको पूरे किए हैं। इस विकास को लेकर अब आने वाले समय में भी हम इसी विकास को लेकर के फिर से जा रहे हैं।
मऊगंज जिला बन चुका है, अब अगली क्या मांगे हैं क्षेत्र में?
देखिए, मऊगंज में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है यहाँ के लिए पानी। तो पीना का पानी जो था वो हम लोगों ने बाणसागर का पानी ले लिया है। दूसरा है यहाँ के हर खेत को पानी, हर खेत को पानी के लिए एक डीपीआर बना है, तीन हज़ार तीन सौ सड़सठ करोड़ का डीपीआर बना है, जिसमें मऊगंज हनुमना का एक एक खेत के एक एक इंच पानी को सींचने का ये प्रशासनिक जो हमारी टेक्निकल स्वीकृति है वो मिल चुकी है बोदी से। तो ये है। और तीसरा सबसे बड़ा यहाँ पर है कि सामान्य जनजीवन के बीच में गुंडागर्दी बंद हो, और ये गुंडागर्दी बंद करना यही हमारा लक्ष्य है।
इन दिनों रीवा मिर्जापुर रेल लाइन की भी मांगे जो है उठ रही है लगातार, देखने को मिल रहा है कि लोग मांग कर रहे हैं, इस पर क्या कहेंगे आप?
पूरी जनता को ये मालूम है कि अगर भाजपा जिस काम को बोलती है उस काम को करती है। हमने बोला है तो हम ही करेंगे, रेल वाला भी काम पूरा ये भाजपा की कार्यकाल में ही पूरा होगा।
इस चुनाव में आप नज़दीकी प्रतिद्वंदी किसे मानते हैं?
मुझे लगता है कि जब मैं चुनाव लड़ा पहली बार बिना बिना हम कुछ किए तो बारह हज़ार से जीते। फिर चुनाव हुआ तो इसी विधानसभा के सेगमेंट में लोकसभा में हम जीते बावन हज़ार से।
अब हमारे पास बहुत सारे मुद्दे जिनको हमने पूरा किया है उसको लेके मैदान में जा रहे हैं। करने के बाद तो बावन हज़ार से और ज़्यादा की लीड जाएंगे, तो अब बावन हज़ार से लीड ज़्यादा मिल रही तो किसको बता दे प्रतिद्वंदी? तो जब थोड़ा नज़दीक हो तब प्रतिद्वंदी, तो मुझे लगता नहीं कि कोई प्रतिद्वंदी जैसा कुछ है।
जी। आ, हमने चुनाव पर चर्चा एक कार्यक्रम रखा है जिसमें हमने आ, मतलब हम अलग अलग प्रत्याशियों से सभी से बात कर रहे हैं। तो अभी हम कांग्रेस प्रत्याशी Sukhendra Singh Banna जी के पास भी गए थे। उन्होंने बताया कि हमने कई जेल भरो आंदोलन किए तब जाकर मऊगंज जिला बना। इस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, जब वो पक्ष में थे तो नहीं कर पाए, उनके विपक्ष में रहने से जिला बन गया, तो जनता भी चाहती कि विपक्ष में रहें तो काम होता रहे।
अभी तक आपने मऊगंज जिले की जो भी मऊगंज की जो भी कॉपी लिखी है लिखी है पाँच सालों में, अब जनता उसको जांचेगी और इसका जल्द ही परिणाम भी आने वाला है। तो आपको क्या लगता है जो ये परीक्षा आप दे रहे हैं, इस परीक्षा में परिणाम कैसा रहेगा, आपके पक्ष में रहेगा?
बिल्कुल पक्ष में रहेगा, मुझे पूरा विश्वास है। और परीक्षा परीक्षा जनता के बीच में रहे, ये तो जनता आपको बताएगी कि कैसा परिणाम रहेगा। अपना काम है कर्म करना।
जी विधायक जी, आपके द्वारा जो है लगातार भाषणों में आ, कुछ चीज़ें जो है प्रमुखता से बोली जाती हैं। जैसे आप बोलते हैं कि हमारी सभाओं में अक्सर दारू पिलाकर लोगों को भेजा जाता है, ठीक है। आप हमेशा माफियाओं को और तस्करों को संरक्षण देने की भी बात करते आते हैं, ठीक है। हमेशा आपने आपको मैंने देखा है कि आप भाषणों में कहते हैं ये बातें। तो आप ये निशाना जो लगाते हैं, जो निशाना साधते हैं, वो किन्हीं नेताओं पे साधते हैं या फिर किसी और पे?
जो जो लोग इस काम को, गलत काम को संरक्षण देते हैं, गुंडागर्दी को संरक्षण देते हैं, माफिया को संरक्षण देते हैं, नशा के कारोबारी को संरक्षण देते हैं, ये उनके सभी के लिए है। अब वो तय कर लें कौन कौन लोग हैं, मैं नहीं करता।
जी, आपके द्वारा भी भाषणों में ये भी बोला गया कि जब मैं विधायक बना तो मैं रात रात भर मऊगंज की सड़कों में घूमता रहता था। तो आखिर क्या वजह है कि आपको जनता ने विधायक बनाया और आप फिर सड़कों में घूम रहे थे, क्या वजह है?
देखिए, मैं उन जगहों में जाता था जहाँ पर अपराध होते थे कि रात को ट्रक को कटिंग करके कुछ ले लूट लिया, बस के सामने पत्थर लगा करके लूट लिया, ऐसी जगहों पर हम जाते थे। इसलिए जाते थे कि हम देखना चाहते कि वहाँ पे व्यवस्था में कौन सी चूक होती थी। और जाने का असर ये होगा, हम पुलिस को बोलें कि साहब तुम, हम घर में बैठे हैं, तुम भर करो। अगर पुलिस फील्ड में काम करती है तो विधायक की भी जिम्मेवारी बनती है कि वो भी फील्ड में काम किया, हमने भी काम किया, पुलिस ने सेव किया, आज गुंडागर्दी यहाँ पर घटी है।
जी, मऊगंज जिला की जो मांग थी लगभग 40 वर्षों से चली आ रही थी। कई बार जो है नेताओं ने इस पर राजनीति भी की और वोट भी समेटा, ठीक है। तो मऊगंज जिला बनने के बाद भी कुछ लोगों में असंतोष देखा जा रहा है, इसकी मुख्य वजह क्या हो सकती है?
मुझे नहीं लगता कि जिला बनने में किसी को असंतुष्ट है। जिन्होंने काम नहीं किया मऊगंज जिला बनाने के लिए, जिन कांग्रेसियों ने और पुराने लोगों ने, उनको असंतोष होगा। जिला बनने से तो पूरी जनता को खुशहाली है।
जी, और हमारे चैनल के माध्यम से आप मऊगंज की जनता को क्या संदेश देना चाहते हैं?
बिल्कुल, आपके चैनल के माध्यम से मऊगंज की जनता को हम यही कहना चाहते हैं कि इस क्षेत्र के विकास के लिए, इस क्षेत्र के डेवलपमेंट के लिए, लोक कल्याण के लिए, हितग्राहियों के हित के लिए जो सरकार अच्छा काम करे उसी सरकार को बार बार जनता को बिठाना चाहिए।
जी। तो अभी हमारे साथ मौजूद थे मऊगंज से भाजपा प्रत्याशी pradeep patel, जिन्होंने बताया कि इस बार माहौल कुछ बदलने वाला है, चुनाव भी कुछ रोचक होने वाला है। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें हमारे साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।